आज की इस वीडियो में हम डोनर्स बनाएंगे और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं गिया तो प्लीज सब्सक्राइब करने सबसे पहले एक बॉल में दो कप मेदा डालेंगे दो चुटकी नमक डालेंगे एक टीस्पून चीनी और एक टेबिल स्पून यीस्ट अब पानी डालके इन सबको अच्छे से गून लेंगे गूनने के बाद दो के ऊपर तेल लगाकर दो घंटे के लिए रख देंगे ताके यी अच्छे से फूल जाए दो घंटे बाद इसको हम दुबारा से थोड़ा गून लेंगे बाद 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 लेंगे अब इस दो से पेड़ा बना लें जैसे के हम रोटी के लिए बनाते हैं और अब हाथों से इसको ऐसे फ्लैट कर लें डोनट का शेफ देने के लिए अगर आपके पास कटर नहीं है तो आप इसे ग्लास से उसको काट लें और पोतल के धकन से बीच में से काट और बागी के डो से भी ऐसे ही डोनट बना लें और अगर आप चाहें तो इनको डोनट का शेफ देकर एक से दो हफ़ते दक फ्रीज भी कर सकते हैं अब यह जो डोनट हमने बनाए थे उनको फ्राइ कर लेंगे दोनों साइज को मीडियम फ्लेम पर फ्राइ करना है चार से पांच मिनट तक ताके इन पर अच्छा सा कलर आ जाए डोनट हमारे फ्राइ हो चके हैं अब हम इनको निकार लेंगें लेंगे यह व्राइ यह जव्राइ झाल झाल यहां पे मैंने चॉकलेट स्प्रेट का यूज किया है अगर आपके पास चॉकलेट सॉस नहीं है डिप करने के लिए तो आप ऐसे कोई चॉकलेट स्प्रेट या नुटेला भी यूज कर सकते हैं झाल झाल अब इस प्रिंकल से डोनट को डिकोरेट कर लेंगे और अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप बस ऐसे चॉकलेटी रहने दें थोड़ा साथा बच गया था यहां पर मैंने टाइनी सा डोनट बना लिया था उसे और पर आपके देंगें यहां पर मैं एक दूसा डोनट बना रही हूं और इसको मैं कोकोनट से गार्णिश करूंगी अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दे थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो अलाहाफिज अर्णिश कर दो मेरे लाचिंग पस्टाइब आखिए बना रही हूं जरूर के बना रही हूं आई हूं जरूर को लागर मेरे चाईब आई हो तो मेरे टाईब आई है